नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बॉलीवुड की सबसे दिलचस्प और प्रेरणादायक कहानियों में से एक सुनाने जा रहे हैं। ये कहानी है कपूर फैमिली की, सुरेंद्र कपूर से लेकर अनिल कपूर, बोनी कपूर और आज की नई पीढ़ी सोनम कपूर, रिया कपूर और हर्षवर्धन कपूर तक के उस सफर की, जिसने इस परिवार को हिंदी सिनेमा में एक अनमोल पहचान दिलाई। चलिए शुरू करते हैं। सुरेंद्र कपूर, एक स्टार बनने का सपना। सुरेंद्र कपूर एक लंबे और सुंदर नौजवान जो साठ के दशक में बॉलीवुड के चमकते सितारे बन सकते थे, लेकिन किस्मत को शायद कुछ और ही मंजूर था। उनका सपना था एक्टर बनने का, पर जिंदगी ने उनके लिए अलग ही राह चुनी। वे हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के जाने माने कपल शम्मी कपूर और गीता बाली के सेक्रेटरी बन गए। गीता बाली का असमय निधन और शम्मी कपूर के जीवन में कठिनाइयों ने सुरेंद्र को मजबूर कर दिया कि वह अपना करियर बदलें और किसी नई दिशा में जाएं। निर्माता बनने का पहला कदम। फिर सुरेंद्र कपूर ने फिल्म निर्माण में अपनी किस्मत आजमाने का फैसला किया। उन्होंने उस समय के उभरते स्टार पहलवान दारा सिंह को अपनी फिल्म के लिए साइन किया, लेकिन उनकी शुरुआती फिल्में सफलता का स्वाद नहीं चख सकीं। इसी दौरान उनके बड़े बेटे बोनी कपूर ने अपने पिता के नक्शे कदम पर चलने का सोचा और फिल्म निर्माण के क्षेत्र में कदम रखा। बोनी कपूर की मेहनत और हम पांच का निर्माण। बोनी कपूर ने इंडस्ट्री में अपने संपर्कों का फायदा उठाते हुए एक कन्नड़ फिल्म देखी और उसे हिंदी में बनाने का फैसला किया। इस फिल्म का नाम था हम पांच। इसके निर्देशन के लिए बोनी ने कन्नड़ फिल्म के मूल निर्देशक बापू को साइन किया। बोनी ने संजीव कुमार, अमरीश पुरी, राज बब्बर, मिथुन चक्रवर्ती, गुलशन ग्रोवर, शबाना आजमी जैसे कलाकारों को इस फिल्म में शामिल किया। बोनी कपूर के इस कदम ने इंडस्ट्री में उनकी छवि को और मजबूत किया। मेलुकोटे में शूटिंग और अनिल कपूर का संघर्ष। फिल्म हम पांच की शूटिंग के लिए उन्होंने बैंगलोर के पास मेलुकोटे गांव में एक पूरा सेटअप तैयार किया, जहां पूरे यूनिट के रहने की व्यवस्था की गई। फिल्म की शूटिंग के दौरान बोनी ने अपने छोटे भाई अनिल कपूर को निर्देशक और टीम की देखभाल करने का जिम्मा सौंपा। अनिल कपूर ने शूटिंग के दौरान पूरी लगन और मेहनत के साथ काम किया और सभी का दिल जीत लिया। अनिल कपूर का एक्टिंग में कदम और वो सात दिन बापू, जो फिल्म के निर्देशक थे, उन्होंने अनिल कपूर के अंदर एक स्टार बनने की काबिलियत देखी।
उन्होंने बोनी से कहा कि अनिल में एक बड़े एक्टर की सारी खूबियां हैं और वे उन्हें अपनी अगली फिल्म में बतौर लीड लेना चाहते हैं। इसके बाद बापू ने अनिल कपूर को वो सात दिन में मुख्य भूमिका दी, जिसमें उनके साथ नसीरुद्दीन शाह, पद्मिनी कोल्हापुरी जैसे सितारे थे। इस फिल्म के बाद अनिल कपूर को हिंदी सिनेमा का नया सुपरस्टार माना जाने लगा। आज की पीढ़ी कपूर परिवार की नई शुरुआत आज अनिल कपूर इंडस्ट्री के सबसे मशहूर एक्टर्स में से एक हैं और उनके बच्चे सोनम कपूर, रिया कपूर और हर्षवर्धन कपूर ने भी इंडस्ट्री में अपनी अलग पहचान बनाई है। सोनम और हर्षवर्धन एक्टिंग में हैं, जबकि रिया कपूर एक सफल प्रोड्यूसर हैं। कपूर परिवार की इस विरासत को नई पीढ़ी आगे बढ़ा रही है और हमें गर्व है कि ये परिवार बॉलीवुड का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। दोस्तों, यह कहानी हमें सिखाती है कि सफलता की राह हमेशा सीधी नहीं होती। सुरेंद्र कपूर ने अपने परिवार के लिए जो नींव रखी, वह आज भी बॉलीवुड को नई ऊंचाइयों तक ले जा रही है। एक परिवार का संघर्ष, मेहनत और संकल्प ने हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में एक अनमिट छाप छोड़ी है। अगर आपको यह कहानी पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।